Technical Hindi Guruji channel की पूरी फैमिली के लिए नववर्ष की हार्दिक शुभकामनाएं। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं आयुष सेकंड राउंड का, जैसा कि आप सभी को पता है कि रिजल्ट पब्लिश हो चुका है। जी हाँ फ्रेंड्स, छात्र मुझे कमेंट्स कर रहे थे सर कि ayush counselling का जो सेकंड राउंड का रिजल्ट आया है उसकी कट ऑफ के बारे में बता दीजिएगा। फ्रेंड्स, ये काउंसलिंग का पहली बार ऐसा हुआ है कि सेकंड राउंड की cut off first round के कट ऑफ से हाई। जी हाँ फ्रेंड्स, फर्स्ट राउंड की कट ऑफ जो थी उससे हाई गई हुई है। पहले ऐसा नहीं होता था क्योंकि फर्स्ट राउंड की जो कट ऑफ जाती थी वो सेकंड राउंड की कट ऑफ जो है लो होती थी, लेकिन सेकंड राउंड की कट ऑफ फर्स्ट राउंड की कट ऑफ से हाई यहाँ पर देखने को मिलेगी। मैं आपको बताने वाला हूँ कैटेगरी वाइज और college wise official cut off क्या रही है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर जो है MOP-UP राउंड, जैसा कि आप सभी को पता है होना है, MOP-UP राउंड की भी एक्सपेक्टेड कट ऑफ मैं आपको बताने वाला हूँ। वीडियो में फ्रेंड्स अंत तक बने रहेगा और वीडियो को अभी तक आपने लाइक नहीं किया हो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा और Technical Hindi Guruji चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हो तो कर लें, साथ ही बेल आइकन को जरूर प्रेस करो। इस वीडियो को अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा जरूर शेयर कर दीजिएगा। फ्रेंड्स फ्रेंड्स कट ऑफ बताने से पहले मैं आपको कुछ बताना चाहता हूं। UNACADEMY ने जो है आपके लिए क्रैक NEET 2021 का जो है एक जो है कोर्स स्टार्ट किया है, जिसमें फ्रेंड्स आपको 2021 का क्रैक यहाँ पर अगर आप NEET का एग्जाम 2021 में क्रैक करना चाहते हैं तो UNACADEMY को जरूर ज्वाइन कीजिएगा, क्रैक NEET 2021 विद एक्सपर्ट्स। जी हाँ फ्रेंड, इंडिया की टॉप फैकल्टीज आपको यहाँ पर पढ़ाने वाली हैं। UNACADEMY brings best by top educator द्वारा आपको प्रिपरेशन कराई जाएगी। पहला बैच है फ्रेंड्स UMMEED BATCH स्टार्ट किया जा रहा है NEET 2021 में, जो कि 3 जनवरी से स्टार्ट किया जा रहा है और आपको इंडिया की टॉप फैकल्टीज द्वारा आपकी प्रिपरेशन कराई जाएगी। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर आपको एक बैच स्टार्ट किया जा रहा है जो कि ALPHA ACHIEVER BATCH है, जो कि 4 जनवरी से स्टार्ट किया जा रहा है। और यहाँ पर भी फ्रेंड्स आप देख सकते हैं डॉक्टर अमित गुप्ता सर हैं जो कि जूलॉजी आपको पढ़ाएंगे, और शुभकरण चौधरी सर हैं जो कि ऑर्गेनिक केमिस्ट्री आपको पढ़ाएंगे, अजय कुमार मिश्रा सर हैं जो कि फिजिक, फिजिकल केमिस्ट्री आपको पढ़ाएंगे, प्रतीक जैन सर फिजिक्स पढ़ाएंगे, रमेश सरदा सर हैं, ठीक है, ये आपको इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री और संदीप नोदियाल जो है बोटनरी आपको पढ़ाने वाले हैं। तो इंडिया के टॉप फैकल्टीज द्वारा आपकी प्रिपरेशन कराई जाएगी। और आपको देखिए फ्रेंड्स, मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इन दोनों का लिंक दिया है, ALPHA ACHIEVER और UMMEED BATCH का, ठीक है। उसके बाद फ्रेंड्स आपको करना क्या है, लिंक पर क्लिक करना है, आपको सब्सक्रिप्शन लेना है। पहले सब्सक्रिप्शन लेने के लिए फ्रेंड्स आपको क्या करना होगा, तो देखिएगा जब आप क्लिक करेंगे तो आपको जो है यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। जब आप क्लिक करेंगे तो यहाँ पर आपको नीचे सब्सक्रिप्शन देखने को मिलेगा, ठीक है, गेट सब्सक्रिप्शन, और आपको क्लिक करना है गेट सब्सक्रिप्शन पर। जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपके सामने इस तरह का इंटरफेस होगा। उसके बाद आपको यहाँ पर प्लस वाला होगा, प्लस में आपको इनरोल नाउ करना है। तो देखिए आपको नीचे जो है गेट सब्सक्रिप्शन देखने को मिलेगा। इस पर जब आप क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर क्या करना है, यहाँ पर देखिएगा आपको प्लस और आइकॉनिक दिखाई देगा और प्लस वाले के नीचे आपको, ठीक है, इस प्लस वाले के नीचे आपको सिलेक्ट प्लस पर क्लिक करना है। जैसे ही आप इस पर क्लिक करेंगे तो आपको यहाँ पर इस तरह का इंटरफेस देखने को मिलेगा। जो भी आपको कोर्स चाहिए 1 मंथ, 3 मंथ, 6 और 12 और 24 मंथ्स का। उसके बाद आपको यहाँ पर एक रेफरल कोड डालने के लिए बोला जाएगा, तो आपको रेफरल कोड में डालना है ये H और टेन आपको डालना है। डालने के बाद आपको जो यहाँ पर अप्लाई करना है। अप्लाई जब फ्रेंड्स आप करेंगे तो अप्लाई करने के बाद यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा awesome you got ten percent off, ठीक है। जितने का कोर्स है फ्रेंड्स आपको उसमें टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा और प्रोसीड टू पेपर क्लिक करके आप कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं। तो दोनों का लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दिया है। तो फ्रेंड्स आप NEET 2021 को क्रैक करना चाहते हो तो इसको जरूर ज्वाइन कीजिएगा। उसके बाद देखिएगा फ्रेंड्स यहाँ पर मैं कट ऑफ की बात करूं तो कट ऑफ आप देखिएगा आयुष की सेकंड राउंड की कट ऑफ, ठीक है। सबसे पहले मैं बीएमएस कोर्स की बात करूं तो बीएमएस कोर्स में कोटा की बात करूं तो ऑल इंडिया कोटा, ठीक है, गवर्नमेंट की बात करता हूं ऑल इंडिया गवर्नमेंट की, तो यहाँ पर जो है जनरल की कट ऑफ की बात करूं तो फर्स्ट राउंड से सेकंड राउंड की कट ऑफ हाई गई है फ्रेंड्स। इतिहास में पहली बार आपने ये सुना होगा काउंसलिंग में ये पहली बार ऐसा हुआ है। यहाँ पर देखिएगा अगर मैं इसकी एयर रैंक बात करूँ जनरल की तो और मार्क्स एयर रैंक यहाँ देख सकते हैं, मार्क्स यहाँ देख सकते हैं, तो मार्क्स में 542 फ्रेंड्स जनरल की कट ऑफ रुकी है सेकंड राउंड की ऑल इंडिया गवर्नमेंट के लिए। जनरल पीएच में 145 मार्क्स पर रुकी है। उसके बाद एससी में 425 मार्क्स पर सेकंड राउंड की कट ऑफ रुकी है और एसटी में 412 मार्क्स पर कट ऑफ रुकी है। वहीं पर फ्रेंड्स बीएमएस की ऑल इंडिया कोटा एडिट की बात करूं तो जनरल में 538, एससी में 423 और एसटी में तीन सौ अट्ठानवे पर कट ऑफ रुकी है सेकंड राउंड की। उसके बाद बीएमएस में सेंट्रल यूनिवर्सिटी की बात की जाए तो सेंट्रल यूनिवर्सिटी चार हैं फ्रेंड्स जो कि ayush counselling के लिए। सो सबसे पहले सेंट्रल यूनिवर्सिटी बीएचयू यानी कि बीएचयू जो बनारस में आपका है उसकी बात करूं तो बीएचयू में फ्रेंड्स जनरल के लिए 602 और 144 पीएच में गई हुई है। ईडब्ल्यूएस में 601, ओबीसी में 600, एससी में 470 और एसटी में 456 कट ऑफ रुकी हुई है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर मैं सेंट्रल यूनिवर्सिटी जो कि जमनानगर में है आपकी, जामनगर में है, तो जामनगर में जनरल की 602 रुकी है और ईडब्ल्यूएस की पाँच सौ तिरानवे, ओबीसी की पाँच सौ अट्ठानवे, एससी की 504 और एसटी की 444 रुकी है। उसके बाद BMS central university NIA Jaipur की बात करूँ तो जनरल के लिए 603 रुकी है, ईडब्ल्यूएस की 603 और ओबीसी की पाँच सौ अट्ठानवे, एससी की फ्रेंड्स चार सौ अट्ठानवे, एसटी की चार सौ छिहत्तर। उसके बाद बीएमएस सेंट्रल यूनिवर्सिटी शिलोंग की बात करूं तो जनरल में पाँच सौ बहत्तर और ईडब्ल्यूएस में पाँच सौ सत्तावन, ओबीसी में पाँच सौ पचपन, एससी में चार सौ चौबीस, एसटी में चार सौ बारह कट ऑफ रुकी है। तो ये तो रही आपकी बीएमएस की cut off Ayush second round की। उसके बाद यहाँ पर मैं बात करूं बीएचएमएस की, तो बीएचएमएस में फ्रेंड्स ऑल इंडिया गवर्नमेंट की बात करूं तो ऑल इंडिया गवर्नमेंट कोटा में फ्रेंड्स जनरल की चार सौ बानवे कट ऑफ रुकी है, एससी की तीन सौ तिरासी कट ऑफ रुकी है, एसटी की तीन सौ चौवन रुकी है। उसके बाद ऑल इंडिया एडिट की बात करूं तो जनरल में चार सौ सत्तानवे रुकी है और तीन सौ नब्बे एससी में, एसटी में तीन सौ सत्तावन। उसके बाद सेंट्रल यूनिवर्सिटी जो बीएचएमएस के लिए है वो दो हैं, एक कोलकाता में एक शिलोंग में। तो सबसे पहले कोलकाता की बात की जाए तो पाँच सौ तैंतीस जनरल के लिए है, ईडब्ल्यूएस के लिए पाँच सौ पच्चीस है, ओबीसी पाँच सौ बीस, एससी चार सौ एक, एसटी तीन सौ पैंतालीस। उसके बाद सेंट्रल यूनिवर्सिटी बीएचएमएस की शिलोंग की बात करूं तो जनरल में पाँच सौ अट्ठाईस, ईडब्ल्यूएस में पाँच सौ दो, ओबीसी में पाँच सौ दो, एससी में तीन सौ छियासी, एसटी में तीन सौ तिरपन।
उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर मैं बात करूँ B M S, B S M S के लिए, ठीक है, तो बी एस एम एस के लिए फ्रेंड्स यहाँ पर को-, कोटा की बात करूँ तो ऑल इंडिया गवर्नमेंट कोटा की बात करूँ तो जनरल के लिए 502 रुकी है कट ऑफ, एससी के लिए 411 और एसटी के लिए 353 कट ऑफ रुकी हुई है। उसके बाद फ्रेंड्स यहाँ पर देखिएगा बीयूएमएस के लिए ऑल इंडिया गवर्नमेंट की बात की जाए तो जनरल में चार सौ इक्यानवे, एससी में तीन सौ छियासी और एसटी में तीन सौ छप्पन। बीयूएमएस के लिए फ्रेंड्स बात की जाए तो ऑल इंडिया एडिट के लिए तो तीन सौ, पाँच सौ चौंतीस आपकी जनरल की और एसटी की तीन सौ सत्तानवे। तो फ्रेंड्स ये कट ऑफ रुकी है आपकी, जो कि मैंने अभी आपको बताया, ये कट ऑफ फ्रेंड्स जो है वो आपकी आयुष सेकंड राउंड की कट ऑफ है बीयूएमएस के लिए, ठीक है। उसके बाद बीएसएमएस के लिए, बीएचएमएस के लिए और बीएमएस के लिए, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये कट ऑफ फ्रेंड्स मैं आपको बता दूं, ये कट ऑफ फर्स्ट राउंड की कट ऑफ यहाँ पर जो है आपने देख ही लिया होगा, मैंने आपको वीडियो प्रोवाइड कराया था। फर्स्ट राउंड की कट ऑफ सेकंड राउंड की कट ऑफ से लो है। हालांकि ऐसा कभी नहीं हुआ है, क्योंकि फ्रेंड्स ऐसा होता हुआ आता है जब फर्स्ट राउंड की कट, फर्स्ट राउंड होता है तो उसमें कट ऑफ हाई जाती है, सेकंड राउंड होता है तो उसकी कट ऑफ फर्स्ट राउंड की कट ऑफ से थोड़ी लो जाती है। फिर उसके बाद मोपअप राउंड होता है तो मोपअप राउंड की कट ऑफ सेकंड राउंड से लो जाती है। लेकिन फ्रेंड्स यहाँ पर ऐसा नहीं हुआ है, यहाँ पर हुआ है कि फर्स्ट राउंड की जो कट ऑफ है सेकंड राउंड की कट ऑफ हाई गई है, ऊपर गई है फर्स्ट राउंड की कट ऑफ से सेक-, सेकंड राउंड की कट ऑफ, ठीक है। तो फ्रेंड्स ये कट ऑफ है फ्रेंड्स जो कि मैंने आपको बताई, और ये कट ऑफ हाई क्यों गई है इसका मैं रीजन बताता हूँ आपको। सबसे पहले तो आप ये जानिएगा कि हरियाणा, ठीक है, और बिहार जैसे स्टेट आपके जो हैं वहां पर आपकी जो कट ऑफ है वो ayush counselling की जो कट ऑफ वहां पर गई हुई है फर्स्ट राउंड की, वो फ्रेंड्स 600 की एबव ही गई हुई है, 600 प्लस ही कट ऑफ गई हुई है हरियाणा बिहार जैसे स्टेट में आपकी आयुष की काउंसलिंग की कट ऑफ, ठीक है। तो वही कारण फ्रेंड्स यहाँ पर भी है कि वहां पर कट ऑफ जब हाई गई हुई है तो आपको ऑल इंडिया 15% के लिए जो कट ऑफ है वो भी यहाँ पर आपको हाई देखने को मिल रही है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर बात की जाए राजस्थान स्टेट आपकी जैसे हैं, ठीक है, तो ऐसे स्टेट में फ्रेंड्स अभी भी बची हुई है, ठीक है, ayush counselling अभी बची हुई अभी हो नहीं पाई है, ठीक है। ऐसे कई स्टेट हैं जिन पर कट ऑफ जो आयुष की काउंसलिंग हो चुकी है फर्स्ट सेकंड राउंड की, और ऐसे बहुत स्टेट हैं राजस्थान जैसे वहां पर आयुष की काउंसलिंग अभी स्टार्ट ही नहीं हो पाई है, ठीक है। तो स्टार्ट ना होने के कारण की वजह से वहां पर कट ऑफ आपकी हाई जाएगी, क्योंकि बच्चे वहां पर ऑल इंडिया कोटा में पार्टिसिपेट करेंगे। जब स्टेट का काउंसलिंग सभी का हो जाता तो कहीं ना कहीं बच्चे भी कम होते और वहां पर एडमिशन भी ले लेते, तो कट ऑफ उम्मीद होती कि एक दो नंबर आपकी थोड़ी कम जाती। लेकिन यहाँ पर हुआ है कि छात्रों ने एडमिशन ही नहीं मिला है, ठीक है, उनकी स्टेट में काउंसलिंग अभी स्टार्ट ही नहीं हुई है उसकी ayush counselling. तो फ्रेंड्स वो क्या करेंगे, ऑल इंडिया कोटा की तरफ भागेंगे और ऑल इंडिया कोटा में फ्रेंड्स आपकी कट ऑफ वहाँ पर हाई देखने को मिलेगी, ठीक है। तो वही रीजन है फ्रेंड्स कि कई स्टेट में हो चुकी है स्टार्ट, कई में स्टार्ट नहीं हुई है अभी, ठीक है। तो काफी छात्र मुझे कमेंट्स कर रहे थे कि सर जो है कट ऑफ के बारे में बता दीजिएगा। तो expected cut off mop up round की बात की जाए तो मोपअप राउंड में ये कह नहीं सकते कि कट ऑफ हाई जाए लो जाए। जैसा कि फ्रेंड्स यहाँ पर फर्स्ट राउंड की कट ऑफ सेकंड राउंड की कट ऑफ जो है फर्स्ट राउंड की कट ऑफ से यहाँ पर हाई गई हुई है सेकंड राउंड की कट ऑफ। तो फ्रेंड्स अगर अगर जो स्टेट बकाया बचे हुए हैं, ठीक है, जिनका अभी ayush counselling स्टार्ट ही नहीं हुई है, तो अगर वहां पर स्टार्ट नहीं होती है तो मोपअप राउंड की भी कट ऑफ हाई जा सकती है, ठीक है, ऑल इंडिया कोटा AYUSH की। तो यहाँ पर अगर स्टार्ट हो जाती है वो मोपअप राउंड से पहले ही, तो उम्मीद रहेगी कि वहाँ कट ऑफ आपकी मोपअप राउंड की ऑल इंडिया कोटा की ज़्यादा ना जाए। तो ये फ्रेंड्स अपडेट देना था, उसके रिगार्डिंग कोई भी दिक्कत परेशानी छात्रों को हो तो मुझसे कमेंट में पूछ सकता है।